मने अध्यक्जी मैं सबसे पहले तो आपका धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आजादी के बाद जो कुछ राष्ट्र के जीवन में महत्वपुन प्रस्ताव आये हैं उसमें से एक प्रस्ताव स्री राम जन्बभुवी पर मंदिर के निर्मान का उसमें मुझे मेरे विचार रखने के लिए आपने मौका दिया इसलिए रदय से मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ मानेवर में देश की 140 करोड की जन्ता की और से भी आसन का स्पिकर साब का धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि यह जो सदन है वो नियम यह सो तो चलता ही है हर चर्चा नियमों से बदी हुई होती है सम्विधान से बंदी हुई होती है परन्तु एक मायरों में यह सदन जन्चेतना का जन्ता की आकांग्षाओं का और जन्ता की इच्छाओं की प्रवक्ता बनने का भी सदन का दाइत्व है और आज यह हो रहा है 140 करोड के देश में और दुनिया भर में बैठे हुए राम भक्त जो 22 जन्वरु के बाद एक अध्भूत अध्यात्मिक चेतना का अनुभव कर रहे हैं इसको वाचा देने के लिए आपने समय दिया इसलिए देश आपका हमेशा के लिए आभारी रहे है मनेवर मैंने आज किसी का जवाब नहीं देना है आज मैं मेरे मन की बात और देश की जनता की आवाज कोई सदन के सामने रखना चाहता हूँ जो सालों से कौट के काज़ों में दबी हुई थी नरेंद्र मोदी जी के प्रदान मंत्री बनने के बाद उसको आवाज भी मिली अभी व्यक्ति भी मान्यवरे 22 जन्वरी का दिन भले कुछ लोग कुछ भी कहे मैं सपश्ट रूप से देख रहा हूँ 22 जन्वरी का दिन दस सहस्त्र सालों के लिए अितियासीक दिन बनने वाला है यह सब को समझ कर चलना चाहता है मान्यवर जो इतियास को पहचानते नहीं अितियासीक पलों को पहचानते नहीं वो अपने अस्तीतों को अपने वजूद को कहीं न कहीं खोदेते है मैं आज फिर से एक बार कहने वाला हूं मान्यवर कि 22 जन्वरी का दिन 10 सहस्त्र से भी अधीक सालों तक इस देश का इत्यासिक दिन है मानेवर 22 जन्वरी का दिन 1528 से सुरी हुई एक संघर्स और अन्याई के सामने लडाई की लडाई का एक अंदोलन के अंत का दिन है 1528 से चलूवी यह न्याई की लडाई यहाँ पर समाप मानेवर 22 जन्वरी का दिन करोडों भक्तों के आसा अकांक्सा और सिद्धी का दिन है उनकी आज आसा अकांक्सा और सिद्ध हुई है मनेवर 22 जन्वरी का दिन भारत की समग्र भारत की मैं चाहूंगा की समग्र भारत पर पूरा सदन गौर करे 22 जन्वरी का दिन समग्र भारत की अध्यात्मिक चेतना के पुन जागरण का दिन आज इतियास में बन ठुका है मनेवर 22 जन्वरी का दिन महान भारत की यात्रा की सुरुवात का दिन 22 जन्वरी के दिन मा भारती को विश्व गुरू के मार्ग पर ले जाने को प्रसस्त करने वाला दिन मानेवर बनने वाला मानेवर ए देश की कलपना राम और राम चरीत्र के बगर करही नहीं सकते जो इस देश को पहचानना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, जीना चाहते हैं, राम और राम चरीत मानस के बगर वो जी ही नहीं सकते हैं राम का चरीत्र और राम ये देश के जन मानस का प्राण है, ये सब को समझना चाहिए, सब को सुधाना है और इसलिए मान्यवर हमारे सम्विदान की पहली प्रत से लेकर महात्मा गांधी के आदर्स राज्य की कल्पना को राम राज का नाम लिया गया, सम्विदान में भी राम दर्बार को स्थान लिया गया। मान्यवर जो लोग राम के अलावे भारत की कल्पना करते हैं वो भारत को नहीं जानते हैं, वो हमारे गुलामी के काल का प्रतिनी दिख्टो करते हैं। होना चाहिए इसका प्रतिक न केवल भारत समगरे दुनिया के देशों के लिए बना हुआ है मान्यवर और इसलिए मैं मानता हूं कि राम और राम के चरीत्र को फिर से प्रस्ताफित करने का काम 22 जन्वरी को हुआ है, मोदी जी के हाथ से हुआ है, वो इस देश के लिए अब उन सवभाग्य साली लोगों में से हैं, जो 1528 वहाँ पर राम मंदिर देखना चाते हैं, पीडिया चली गई, हजारों लोग, लाकों लोग, सहीद हुए, संगर्स किये, अंदोलन किये, मगर इस दिन देखना से सौपन में नहीं आया, आज हम सब बहुत सवभाग्य सा देखा ही नहीं जा सकते, कई भासाओं में, कई प्रदेशों में, और कई प्रकार के धर्मों में भी रामायन का जिक, रामायन का अनुवाद, रामायन से बनी परंपराएं, और रामायन को अपने राष्ट्रियत, चेतना का एक आधार बनाने का काम हुआ है, कई सारे रामा अध्यात्म रामायन, आनंद रामायन, अधी में रामचरित मारस, ओडिया में तिराप्रकार के रामायन, तेलगु में रंगनाथ रामायन, रगुनाथ रामायन, कन्नड में कुमुन देंदू रामायन, तोरवे रामायन, बतलेश्व रामायन, असम्या में कथा रामायन, सब् करदेव ने भी वरगीत के अंदर रामायन का वनंग किया बंगला में भी रामायन मिलेगा कस्मीर में भी राम अवतार चरीत मिलेगा बहुत परंपरायों में भी अन्मन जातक में रामायन का जिक्र मिलेगा मैथिली में भी रामायन है पंजाबी में गोविन रामायन है इतना प्रस्तापीत किया है। प्रस्तापीत किया है। अलग इस देश की कलपना हुई नहीं सकती। प्रस्तापीत किया है। मन्यवर मैं इतना ही कहना चाहता हूँ। ये आंदोलन से अनिभिक होकर कोई इस देश के इतियास को पड़ ही नहीं सकता। आज से नहीं 1528 से हर पीड़ी ने इस आंदोलन को किसी न किसी सरुप से वाचा दी। और ये ममला लंब में समय तक अटका रहा, भटका रहा, लटकता रहा है। आज मूदी जी के समय में ही इसको परवान चड़ना था, ये स्वपन को सिध्ध होना था और आज देश स्वपन सिध्ध होता हुआ दिखा है। मान्यवर राम जन्मूमी का जो इतियास है, ये बहुत लंबा है। अनेक राजाओ, संतो, निहंगो, अलग-अलग संगठोनों और कानून विशस्यज्यों ने ये लडाई में योगदान दिया है। मैं आज ये 1528 से 22 जन्वरी 2024 तक की संपून कानूनी और युद्धो की और अंदोलनों की लडाई को इस सभी योद्धाओं को बहुत विनम्रता से स्मरन करना चाहता हूँ। और उनकी लडाई जब आज समाप्त हुई है तब मुझे विश्वास से मानेवर वो जहां भी होंगे बड़ी आनंद की अनुभूती करते होंगे अपनी स्रद्धा को चरितार्थ करनी की अनुभूती करते होंगे। जिलहरी के समान कई लोगों ने अपना योगदान दिया और मानेवर ये राम सेतु जो बढ़ना था 1528 से 22 जन्वरी 2024 तक का ये सेतु का भुमी पुजन भी नरेंद्र मोधी जी ने किया और प्राण प्रतिष्टा भी नरेंद्र मोधी जी किया। मानेवर 1990 में जब ए आंदोलन ने घती पिकड़ी उसके पहले सी ही भारतिय जन्ता पार्टी का देश की जन्ता को वादा था। हमने पालंपूर कारेकानी के अंदर हमने एक प्रस्ताव पारित करकर कहा था कि राम मंदीर का निर्मान इसको कोई एक धर्म के साथ नहीं जोडना चाहिए। ये देश की चेतना की पुनट जागरूती का आंदोलन है। इसलिए हम राम जन्भुमी को मुक्त कराकर कानूनुरूप से मुक्त कराकर वहाँ पर राम मंदीर की स्थापना करेंगे। अब इस देश में प्रब्लेम क्या है साथ। जब चुनाव में गोशना पत्र में लेते हैं तो कहते हैं चुनाव में वाट प्राप्त करने के लिए लिया। चुनावी वादा है। ये बादपा ऐसे ही वादे करती हैं। तिन सो सित्यर हो, राम जन्मुवी हो, उनिफर्म सिविल कोड हो, त्रिपल तिलाक समाप्त करना हो। अब एक कहते हैं आप ऐसे ही वादे करते हैं और ये वाट प्राप्त करने का जरिया होता है। और जब हम इसको पूरा कर देते हैं तो बड़ी खिलाफत करते हैं। मैं आज भी कहता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी और हमारे नेता नरेंदर मोदी जी मानेवर जो बोलते हैं, जो कहते हैं, वो करते हैं। यह हमारी पार्टी का चरित्र है। और एक कोई छिपी हुई बात नहीं है। कि सीच का अक्रोस है। हम 1986 से कह रहे हैं कि वहारा भवे राम मंदिर बनना चाहिए सम्विधानिक तरीके से। कुछ लोगों ने यहाँ पर और बाहर मीडिया के सामने प्रतिक्रिया व्यक्त की, वो कानून की दुहाई देते हैं। मैं उनको पूछना चाहता हूँ कि मानिवर क्या सुप्रीम कॉट की पाँच जजो की खंड़ पित के जज्जमेंट से आप वास्ता रखते हो या नहीं रखते हो। भारत के सम्विदान से वास्ता रखते हो या नहीं रखते हो किसी ने अगर सुप्रीम कोट की अलवना करकर वहाँ पर मंदीर बनाया होता तो आप कुछ भी कह सकते थे मगर जब देश की सर्वोच अदालत के पांच जजों की खंड पितने और जिसकी अध्यक्सा स्वयम चीप जश्ट्रीस ऑफ इंडिया और आने वाले चार चीप जश्ट्रीस कर रहे थे एसी महतोफून बैंच ने जब निर लिया तब अब कैसे काण्या काग सकते हो मनेवर निर पसंद हो तो स्विकार कर लेना सुप्रीम कोट का संवान करना और कोई निर पसंद ना फेल तो सुप्रीम कोट के भी बड़ा बुड़ा करना ये ठीक नहीं यह मान्यवर सुप्रीम कौट के निर्णे ने आज पूरी दुनिया में भारत के पंथ निर्पेक चरीत्र को उजागर किया है। मान्यवर जो बोल रहे हैं उनको भी सब मालूं है कि क्यूं बोल रहे हैं मैं आज फिर से कहना चाहता हूं हमारे गुजरात में एक कहावत है हवन में हड़ी नहीं डालनी चाहिए। एक लंबी लड़ाई के बाद स्थगित्ता में पड़े हुए मामले को नरेंद्र मोदी जी ने एक युग परिवर्तन करने के लिए जब मोदी जी को देश की जन्ता ने लंबे समय के बाद और कॉंग्रेस के बगर किसी दल ने पहली बार पून बहुमत के साथ प्रदान मं सुरू हुए मनेवर 14 से 19 तक राम जन्मुमी मंदिर की लड़ाई चली उसका ट्रांसलेशन हुआ सालों लगे लाखों पेच का अनुवाद हुआ अनुवाद होकर कॉट के सामने गया बीच में चुनाव आ गया कॉट ने माना कि चुनाव के वक्त फैसला देंगे तो इसको सायद अलग दुरुष्टी से देखा जाएगा कोई बात नहीं चुनाव के बात फिर से मोदी जी आ गए और फिर केस चला और अन्ततो गत्वा जब कॉट ने नयाय किया तब 5 अगस्त 2020 को 19 को मोदी जी ने इसक मानने वर कि जो 20 से 24 की यात्रा है वो 20 से 24 की यात्रा भी समदनी चाहिए राम जन्मुमी का अंदोलन ऐसे ही नहीं चला है इसके साथ हर गाव हर घर में हर करोडो रामबत अनेक संगठन भारतिये जनता पार्टी राष्ट्रेव समस्यों संग समेथ घर गर गए सिला ले कर पूजा की और वो पत्थर को राम मंदीर की सिला बना कर अहोध्या तक पहुचाने का काम करोडों लोकों ने अपनी स्रद्धा अपनी इच्छा संवेधानिक तरीके से सांती पूर्ण तरीके से अहोध्या पहुचाई और सुप्रीम कौट ने जब जज्मेंट दे दिया न निर्मान की सुरुवात हुई अडवानी जी ने सोमनाच से अहोध्या यात्राभी की और इसके साथ साथ निहंगों ने शुरू करी हुई लडाई असोक सिंगल जी जो चरम सिमा पर लेया गये थे अडवानी जी ने जन जागरूती की और मोधी जी ने जन आकांचा की पू पूरा पूरा अंदोलन मान्यवर जब भी दुनिया का इतियास लिखा जाएगा एक डेमोक्रेटिक वेल्यू के रुप में दिखना जाएगा कि कोई एक देश अपने बहुमती समाज की धार्मिक विश्वास की पूर्ती के लिए इतने समय धैरे रखकर सुप्रीम कोट में ग में इसकी पूर्ती हो मानेवर यह बहुत बड़ी बात है और मैं मानता हूं मानेवर कि यह मोदी जी के नेत्रूतों के बगएर संभव नहीं था मानेवर मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि जब राममंदीर का निर्मान हो रहा था तब और जब ज़ज्मेंट आया तब कई लो में धर्म-धर्म के बीच में बड़े विखवाद हूं मगर मैं आज इस सदन को कहना चाहता हूं कि भारती जनता पार्टी की सरकार है नरेंद्र मोदी इस देश के प्धान में चाहता हूं कोड के जज्मेंट को भी जय पराजय की जगे सबकी मान्य न्यावलाय के आदेश में परिवर्तीत करने का काम मोदी जी के दूरदर्सी जिचाहन दोभे और उसके बाद उसके बाद जब समय आया निर्मान के बाद जब समय आया मानेवर उनको नौत्या मेला कि वो आकर भुमी पुजन करे एक सो तीस करोड की जनता के वो जन प्रतिनी दिये नाते जब मौका दिया सिलान न्यास करने का तब मोधी जी के जो पूरा आचरण है इसको ध्यान से देखना चाहिए मानेवर वो आचरण आने वाले अनेक सेंकडों सालों तक दुनिया के सामने रहेगा और दुनिया के सामने इससे कई लोगों को प्रेणा भी मिलेगी मानेवर हम सब ने आचारिय गोविंदेव गिरी जी ने जो वक्तव ये दिया वो सुना है मोदी जी को जब मौका मिले तब उन्होंने रामानंदी समाज के संपरदाई के और वैश्णव संतों से पूछा कि भई प्राण प्रतिष्टा करनी है किसी संसारी ने करनी है तो इसके यम नियम इसके लिए किस प्रकार की उपास ना करनी चाहिए और जो संतों की ओर से सुजाएगा उससे भी अनेक गुना कठोर ग्यारा दिन का व्रत इस दोश के प्राण ना मानेवर ग्यारा दिन तक सहिया पर नहीं सोना ग्यारा दिन तक केवल नारियल पानी के साथ उपास करना ग्यारा दिन तक पूरा समय राम मय राम भक्ती में रचे बसे रहना और पूर जीवन की उस वक्त की हर सांस को राम के साथ जोड़कर राम मय बनकर प्राण प्रतिश्टा करना मान्यवर ये ग्यारा दिन में मा सबरी गिलेरी वानर भालू जटायू ये सब के साथ जुड़े हुए देश बर में जो राम के स्थान थे वहां जाकर राम के काज के लिए गिलेरी जैसा भी योगदान देने वालों को स्रद्दा पूर्वक प्रणाम करने का राम वाम मंदीर का जब भुमी पुजन का समय आया कोई पोलिटिकल नारे नहीं लगाए ना मोदी जी ने इसका नेत्रूत पोलिटिकल ही किया ना हमारी पार्टी ने किया हरोज एक राम का भजन अलग-अलग भासा में ट्वीट केरकर एक भक्ति का आंदोलन शुदू देश मे कई सारे भक्ति के आंदोलन खड़े हुए है धेर सारे आंदोलन खड़े हुए मानिवर इस देश में भक्ति का आंदोलन कोई नया नहीं है मानिवर मीरा ने चलाया गुजरात में नर्सी मेता ने चलाया रामानन ने चलाया एकनाथ और ज्यानेश्वर ने चलाया संकर समय समय पर देश को मजबूत करने का काम किया है सनातन धर्म को टिकाने का काम किया है और सनातन धर्म के पती सब की आस्ता को बंधाने का का बंगोर अंदेरी रात में एक दुरूत आरे की तरह एक भक्ती आंदोलन ने देश के जन्मानस का नेत्रुत किया है भारत के ही छोर में दस ही गुरुवों ने अनेक प्रकार के बलिदान एक दसम पिता ने तो अपना सर्वस्व दान कर दिया इस प्रकार के त्याक की भी इस देश की परंपरा रहे परंटु एस समक्र भारत के हजारों साल लंबे सांस्कृतिक और रादनीति की तियास में एक साशक ने एक जनता के व्यक्ति ने एक जनता के प्रतिनिदी ने अपने यम नियम तब और उपासना से भक्ति चितना की जागूति की तो इसका एक मात्र गटना नरेंद्र बोदी और मैं तो स्वेम अनुभाव कर रहा हूं मैं उस दिन बेठा था लक्षमी नायन मंदिर में दिली में बिल्ला मंदिर में जो जनता थी जो लोग थे सबकी आँखों में आशू थे फूरा देश राम मैं हो गोया था और जैस्री राम के नारें लगा रहा हूं मानेवर मोदी जी ने बड़ी सालिमता के साथ विजय के पराजय के कोई भाव के बगर जैस्री राम के यूद्ध के नारों से पुरी दुनिया जानती है जैस्री राम की वानर सेना का यूद्ध का घोश्थ पुरी दुनिया जानती है जैसंगर्स चला तब जैस्री राम च पूरे देश को पूरे देश को आगे ले जाने वाले यात्रा है इतने चेतना मैं वातावन के अंदर भी विभाजन की बात करने वाले लोगों से मेरा करबद निविदन है समय को पहचानों समय को पहचानों एकता के संदेश को स्विकारों और आगे देखकर चलना सुरू करो भारत की और हम सब की भलाई मानेवर यह बहुत बड़ा संदेश मोदी जी ने दिया है और मैं फीर से एक बात कहना चाहता हूं जिसने सन्यस्त नहीं लिया है जो सन्यासी नहीं है जो किसी हम्त सब प्रदाय का उपदेशक नहीं है एसा व्यक्ति और जो देश का सासक है प्रदान मंतरी है प्रदान स्यवक एसा व्यक्ति आध्यात्मी चेतना भक्ति की चेतना थे एक दूनिया में ऐसी मिशाल साइध ही कहीं नहीं हुर्ण मानेवर, मैं ये जरूर कहना चाहता हूं, इस सदन में खड़े ओकर गवरव के साथ कहना चाहता हूं, कि मोदी जी मेरे नेता है, मेरे पार्टी के नेता है, मेरे पार्टी के प्रमुख नेता है। मानेवर मोदी जी ने एक ऐसा नेतरुत्व दिया जिसने अनेक समय पर नेतरुतों के गून क्या होते हैं इसका परिचय देने का काम किया अच्छे समय में भी किस प्रकार से सहियम रखना चाहिए इसका एक उदाहन स्थापित करने का काम किया और हर समय पर निर्भाईता के साथ समवेदन सिल, सजग और जन बावनाओं को समर्पीत नित्रू तो कैसा होता है इसका उदान दिया इनके दस साल के कालखंड के अंदर अनेक प्रकार के पढ़ाव आये हैं मंदिर ये भी राम जन्मुव के अंदोलन जैसे ही पढ़ाव रहे हैं क्योंकि जो गड़ा ये खोद कर गए थे वो गड़े को भड़कर उसमें महान भारत की इमारत बनाना ये राम मंदिर की यात्रा से कोई कम यात्रा नहीं है मानिवर्ण सबसे पहले मैं कहता हूँ कि जो आर्थिक शेत्र के अंदर जो बदहाली करी थी जो पॉलिसी पेरालिसिस वाली गर्वेंट थी सेकड़ो पॉलिसिया बनकर आज ग्यारवे नंबर से पांचवे नंबर पर हमारे अर्थनत्र को ले जाकर एक नीती के अधार पर चलने वाला राज्य नीती के बनाने वाले नेता कैसा होता है उसका उदारन दिया कोवीड आया तो भैबी थोये बगर सरकार की मसनरी कम पड़ जाएगी जब तक आंदोलन पूरा देश नहीं लड़ेगा इससे हम नहीं लड़ पाएंगे वो जानते हुए एक मोर्चे पर वैक्सिन का इनोवेशन का काम चालू रहा दूसरे मोर्चे पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का अपग्रेडेशन का काम चालू रहा तीसरे मोर्चे पर हर गरीब के घर में अनाज पहुचाने का काम चालू रहा चोथे मोर्चे पर जो कोवीड की दर्दियों की सुसुरूता कर रहे थ उनका नेत्रुतो करने का काम चालू रहा और पांच में मुद्ध मुखे पर जनता कर भी दिया जलाना थाली बजाना हसने वाले आज रोड पर घुमते हो गए उनको मालूम नहीं है पूरी दुनिया मोदी जी के समवेदन सिल और समगरता से बरे हुए नेत्रुतो को आशिका मानेवर यही समय में कोवीड का पड़कार भी आया है यही समय में 62 की तरह चीन ने अपना मुँ दिखाना सुरू किया दड़ता के साथ नेत्रुतो छाती सीना तान कर खड़ा रहा हिंदुस्तान की एक इच जमिन नहीं है कई बार हुआ था इसी समय में पूंचो और पुल्वामा में हमला हुआ सर्जिकल स्ट्राइक और एश्ट्रेक करकर नेत्रुतो की भीरता का भी परिचय दिया और घर में घुस कर जवाब देने का काम किया हजारों बच्चो जब परिक्षा के वक्त आत्महत्या करते थे ट्रेस में आते थे मनो रोग के सिकार बनने थे एक पिता की तर एक प्रजावात्सल नेत्रुतों का परिचय देते हुए परिक्षा पे चर्चा की भी बात मैं इसलिए कहता हूं कि बहुत लंबे समय से इस देश को ऐसे नेत्रुतों की जरुए थी सत्तर सत्तर साल तक अडशट अडशट साल तक देश ऐसे नेत्रुतों में भटकता रहा लटकता रहा एक सोतीस करोड की जनता ने मोदी जी को चुनकर एक सर्वसंपन गुन सर्वगुन संपन नेता को चुनकर देश की सभी चुनकर को समाप मनिवर, मैं आज आपके माध्यम से यह मैं कहना चाहता हू हूं यह राम मंदिर का निर्माण और डाम मंदिर में राम लल्ला की बाल प्रतिमा, मनोहरी धुरुष्यcción, आंख बंद कर देते तो सामने वो प्रतिमा दिखाई प्रतिमा इतनी मनोहरी प्रतिमा बनाने का काम हुआ और उसकी प्राण प्रतिष्टा भी गुए। मानेवर एक प्रकार से समग्र भारतिय संस्कृति को मोदीजी के माध्यम से एक अभीवेक्ति का काम हुए। मानेवर राम का जीवन ही अपने आप में परिपूर्ण बचपेन में ही सिक्षा संस्थानों की रक्षा के लिए विश्वमित्र के वहां रावनों का वद किया। अहल्या को सन्मान दिया, माध सबरी को गले लगाकर इस देश के गिरी जन्ड और पीछडे लोगों को गले लगाने का काम किया, महिलाओं का सन्मान किया। और गिलरी, गीद, वानर, रींच, वनवासी सब को जोड़कर सत्य पर सत्य की विजए का जंडा स्री राम ने प्रश्वमित्र और मोधी जी ने जब यह अहुद्या बन रही है, जब यह अहुद्या बन रही है, धेरों लोगों ने, मैं आज सब के बीच में कहने से मेरी आ केरों रोगों के प्रस्ताव का जब यह अहुद्या के इंटरनेशनल एरपोर्ट को स्री राम का नाम बिया गये, बड़ा लोकल भावन प्रस्ता, परन्तू मोधी जी ने महर सी वालमी की का नाम देने जी आनिचने, सारे मोकों पर दसरत का, सितामाता का, साच चौड़ाहे पर नाम देने का प्रस्तावा है था, मोदी जी ने कहीं जटायू को रखा, कहीं गिलैरी को रखा, गहीं हनुमान को रखा, मनेवर समाहगर समाज, साथ में लेने का काम किया हैं, मनेवर ये जो मंदिर बना है, उसके निर्मान में भी, समाज को साथ में रखने का काम किया गए है मनेवर मैं आपको जरूर बताना चाहता हूं कि इस देश के हर इसे को स्थान देने का काम मंदीर के निर्माता उने किया है एक भी प्रदेश ऐसा नहीं है जहांसे कुछ नहीं आया है हर प्रदेश और आसपार्स के सभी देशों से राम काज के लिए कुछ न कुछ समर्पित हुआ है सबकी भूल का मंदीर उन्हें समाज को जोड़कर मन्यवर ये मंदीर बना है ये सामाजीक एकता का एक अधभूद उदाहने मंदीर है सांस्कृतिक पुनजागरन का अधभूत उदाहने मंदीर है मन्यवर अहोध्या में राम मंदीर विद्वन्स के सामने विकास का विजय है मन्यवर अहोध्या में राम मंदीर धर्मान दित्ता के सामने अध्यात्मिक्ता और भक्ति का विजय है मन्यवर भारत के गवरव में यूग की ये सुरुवात है आत्म निर्वर भारत और विक्सित भारत का रस्ते का प्रसस्ति करण का पॉइंट है और भारत माता को विश्व गुरू बनाने के रास्ते की माननेवर सुरुवात है मैं जरूर मानता हूँ कि सालों से सदियों से इस देश के प्रेणा पुरूस रहे जिनके चरित्र से न केवल इस देश पूरी दुन्या से देश लेती है ऐसे प्रभू स्री राम को मूर्ती का अपने नीजगर में स्थापन से इस देश का जो नया यूग सुरू हुआ है और इस सुभां कर सुरूआत हुई है उसको गंतव्य अत्सान कर ले जानता हुआ करेगी दानेवाद मेरा बहुत बहुत धन्यवाद मेरे सकता और विचारा हुआ